अब इस क्वेश्चन में देखते हैं कि स्टार्टिंग में ये m और 3m दोनों साम्यावस्था में और किसी भी समय पर अब क्या करते हैं कि वे रस्सी को काट देते हैं। अब जैसे जिस टाइम पे ये रस्सी कट गया उस टाइम पे ए और बी का त्वरण पूछा गया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जब स्ट्रिंग है, जब रस्सी ए और बी के बीच में है, मतलब जब सिस्टम, जब ये निकाय साम्यावस्था में, उस समय कौन-कौन से फोर्सेस हैं और किस तरह से हैं। तो अगर आप देखोगे तो स्प्रिंग में खिंचाव होगा, तो उस खिंचाव की वजह से एक स्प्रिंग बल ऊपर लग रहा होगा। तो अगर हम लोग 3m की बात करें तो ऊपर की तरफ एक बल लग रहा है जिसको स्प्रिंग बल कह सकते हैं, और नीचे की तरफ क्या होगा, इसका अपना भार होगा 3mg लिख सकते हैं, और रस्सी है तो रस्सी में तनाव होगा, तनाव को T लिख दिया। कि आपने पढ़ा हुआ है कि रस्सी में तनाव क्या होता है, अगर द्रव्यमानहीन रस्सी है तो ईच एंड एवरी, मतलब सभी बिंदुओं पे बराबर होगा। तो वही उसी स्टेटमेंट का फ़ायदा लेकर के आप T ऊपर की तरफ दिखा दोगे। अगर आप B की बात करते हो तो B पे भी ये तनाव बल होगा ऊपर की दिशा में, और B का अपना एक भार होगा नीचे की दिशा में। जब तक रस्सी को आपने नहीं काटा था, ए और बी के बीच के रस्सी को, डोरी को नहीं काटा था, तो सिस्टम साम्यावस्था में था। ये निकाय क्या था, साम्यावस्था में था। तो एक यहाँ से ए के लिए समीकरण मिल जाएगा कि साम्यावस्था का मतलब होता है कुल बल का शून्य होना। तो ऊपर की दिशा में एफ एस है और नीचे के डायरेक्शन में ये दोनों बल है, तो मतलब ये दोनों मिलकर के उसके बराबर होना चाहिए। तो आप ये लिख दोगे, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब अगर इसकी बात करें, इस पे दो ही बल है, मतलब साम्यावस्था का मतलब टी और एम जी दोनों बराबर होना चाहिए, तो आप टी बराबर क्या लिख दोगे, एम जी लिख दोगे। अब अगर इन दो समीकरण की बात करें तो टी का मान अगर यहाँ पे पुट कर दिया जाए एम जी, तो एफ एस का मान जो होगा, मतलब स्प्रिंग बल जो लग रहा है वो कितना हो जाएगा, three M G plus M G, four M G हो जाएगा। अब आप कहोगे भाई एफ एस क्यों निकाला, यहाँ तो त्वरण निकालना था। बिल्कुल ठीक है, ऐसा इसलिए लिखा कि जैसे इन दोनों के बीच की रस्सी को काट दिया जाए, ए और बी के बीच के डोरी को काट दिया जाए, बिल्कुल उसी मोमेंट पे स्प्रिंग बल में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि स्प्रिंग में जो खिंचाव है वो समय के साथ बदलेगा और उसी टाइम पे, उसी मोमेंट पे जिस समय रस्सी काट दिया हुआ है उस समय स्प्रिंग बिल्कुल वैसी स्थिति में जैसा साम्यावस्था में था। तो अब अगर रस्सी काट दिया गया तो आप इजीली दिखा सकते हैं आप कि अब जो बल बचा ए पे वो स्प्रिंग बल बचा और उसका भार बच गया, भार को कोई बदलने वाला है नहीं, तो वो तो वैसा ही रह गया, यहाँ पे लिख सकते हैं। अब अगर हम लोग बी की बात करें तो बी में सिर्फ इसका भार बचेगा क्योंकि तनाव गायब हो गया, स्ट्रिंग को कटते ही टी का मान शून्य हो गया। अब अगर आप देखोगे तो इस पे बी पे, अगर बी वाले पिंड पे देखोगे तो कुल बल एम जी है, मतलब इसका क्या है, मुक्त त्वरण, मतलब डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसका क्या होगा, मूवमेंट होगा। और क्या लिखोगे, एम जी बराबर एम गुना बी का त्वरण, यहाँ से बी का त्वरण कितना आ गया, जी आ गया, जो किधर है, नीचे की दिशा में है, लिख सकते। एट द सेम टाइम इसी समय आप अगर इसकी बात करोगे तो इस पर दो बल कार्य कर रहा है। पहले तीन था, रस्सी को काटने के बाद तनाव शून्य हो गया, अब ये स्प्रिंग बल है और भार है। जैसा हम लोग देख सकते हैं स्प्रिंग बल चार एम जी है, जिसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है उस मोमेंट पे, तो ऊपर चार एम जी नीचे थ्री एम जी, मतलब ये ऊपर को त्वरित होगा और कितने से होगा, तो four M four M G minus M G, M G बचेगा थ्री एम, तो यहाँ से ए का त्वरण कितना आ गया, जी बटा तीन आया। अगर डायरेक्शन भी लिखना हो, दिशा भी लिखनी हो तो ऊपर की दिशा में। यहाँ तक समझ आया? ये सिखाने के लिए मैंने ये सारे स्टेप्स लिखे ताकि रिवीजन भी हो जाए, है ना। लेकिन अगर आपको ये समझ आ गया तो बहुत आसानी से लिख सकते। कैसे लिखोगे कि भाई शुरू में स्प्रिंग बल कितना होना चाहिए, तो ये टोटल भार को बैलेंस कर रहा है, मतलब फोर एम जी होना चाहिए। जैसे स्ट्रिंग काट दिया तो ये पूरा, मतलब ये जो पूरा बल है वो सिर्फ ए पे लगता रह जाएगा, ए का भार है, मतलब इस पर कुल बल तीन एम जी हो गया, तो इसका त्वरण ए का कितना हो गया, जी बाई थ्री। रस्सी काटते ही बी का क्या हो गया, फ्री फॉल हो गया, नहीं मुक्त तरीके से ये नीचे के। तो रिवीजन के लिए इससे बेहतर कुछ भी नहीं हो सकता कि जो विगत वर्षों के क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व कर लिया जाए और समझ के किया जाए, तो पैटर्न भी पता लगेगा, डिफिकल्टी लेवल भी पता लगनी, और कैसे क्वेश्चंस आते हैं, मतलब पैटर्न के साथ साथ कॉन्सेप्ट भी समझ आ जाएगा। तो आप जरूर देखिए इसको W W dot E G lecture dot com. आप यहाँ पे आएंगे तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी हैं, कुछ वीडियो लेक्चर्स भी हैं, और ये हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए, जो हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अभी हमने शुरू किया हुआ है। और इसमें सभी, चाहे वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हो, वेव साउंड, मॉडर्न फिजिक्स, वो सभी कुछ आना है। तो आप जरूर देखते रहिए, लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा अगर आपको अच्छा लगा है।